नमस्कार आप देख रहें नौबारत टाइम्स और मैं हूँ आपके साथ बिट्टू गिरी बिहार में बिपी असी और सटवी पिटी का एक्जाम आज होना है उसको लेकर तस्वीरे में आपको दिखा रहे हैं कि इस तरीके से जो सेंटर बनाये गए हैं वहाँ पर जो सुरच जिलों में सारे 800 परिच्छा केंद्र बनाये गए हैं पट्ना में अगर बात किया जाये तो 68 केंद्रों पर 44,478 अभियरती परिच्छा देंगे आयोग के सचीव और परिच्छा नियंतरक रभी भूसर ने बताया है कि इस वार की पीटी परिच्छा में 4,34,661 आवेदन आ जो लेकर जो निगेटिव मार्किंग है वो भी जो बीपेस्टी का जो आज एक्जाम है उसमें आएगा आपको यह तस्मीरे दिखा रहे हैं यह एन कॉलेज का गेट है जहां पर सारे नोवजी की इंट्री हम बात करेंगे उन जो अभियारती यहां पहुँचे हैं यह बता है जो एक्जाम पूछे जाएंगे इस बार निगेटिव मार्किंग भी है तो क्या लगता है निगेटिव मार्किंग कितना सही है सही तो है बस जो कोश्चन समझ में उससे को अटैम करना चाहिए अब यह कि तुक बाजी जदा नहीं चलेगा कंकडवाक्स आई है और लोग करेंगे जो अव्यारती हो यहां पर पहुंचे हैं दूर दूर से जो एक डाम है वो देने आया है आप कहां से पटना सही हूं कि इतना होना चाहिए उतना हुआ है लेकिन फिर भी नर्वसने सोड़े पे तो होती ही है इस वार निगेटिव मार्किंग है ज्यादा टच करना जरूरी होगा जो हम को जिस पर हम यहीं ञांटे जो नहीं जानता है उसको मुझ करिंगे सैंटर पहुंचे हैं और यह तस्मीर को लेज जिखार हुँ जहां पर तमाम अभियारती पहुंचे हैं अबसे थोड़े ही देर में कहा यह जा रहा है कि सारे 9 वजे की इंट्री होनी है और सारे 9 वजे जो अभियारती है वो अंदर जाएंगे और एक्जाम जो है वो देंगे इस वार जो है निगेटीव मार्किंग भी दिया गया है कुल डेर सो प्रस्न जो है वो पुछे जाएंगे और क्या होता है इस वार जो सरसठवी पीटी का जो एक्जाम है वो किस तरीके से जो अभ्यारती है वो फिलफ कर पाएंगे ख़बरों के साथ बने रहें और देखते रेना बारत ताइम्स पत्ना से बिटूगरी की रिपोर्ट